मकर संक्रांति 2021 इस साल बेहद खास संयोग में आ रहा है। इस पर अच्छी बात यह भी है कि इस साल मकर संक्रांति की तिथि को लेकर किसी तरह का कंफ्यूजन भी नहीं है। इस साल मकर संक्रांति 14 जनवरी को ही पूरे देश में मनाई जाएगी। इसी दिन पोंगल, बिहू और उत्तरायण पर्व भी मनाया जाएगा। मकर संक्रांति पर सूर्य का मकर में प्रवेश। मकर संक्रांति 14 जनवरी को मनाए जाने की वजह यह है कि इस साल ग्रहों के राजा सूर्य का मकर राशि में आगमन गुरुवार 14 जनवरी को सुबह आठ बजकर चौदह मिनट पर हो रहा है। गुरुवार को संक्रांति होने की वजह से यह नंदा और नक्षत्र अनुसार महोदरी संक्रांति मानी जाएगी, जो ब्राह्मणों, शिक्षकों, लेखकों, छात्रों के लिए लाभप्रद और शुभ रहेगी। शास्त्रों का मत है कि संक्रांति के 6 घंटे 24 मिनट पहले से पुण्य काल का आरंभ हो जाएगा। इसलिए इस वर्ष ब्रह्म मुहूर्त से संक्रांति का स्नान, दान, पुण्य किया जा सकता है। इस दिन दोपहर दो बजकर अड़तीस मिनट तक का समय संक्रांति से संबंधित धार्मिक कार्यों के लिए उत्तम रहेगा। वैसे पूरे दिन भी स्नान दान किया जा सकता है। इस बार मकर संक्रांति के दिन सबसे खास बात यह है कि सूर्य के पुत्र शनि स्वयं अपने घर मकर राशि में गुरु महाराज बृहस्पति और ग्रहों के राजकुमार बुध एवं नक्षत्रपति चंद्रमा को साथ लेकर सूर्यदेव का मकर राशि में स्वागत करेंगे। ग्रहों का ऐसा संयोग बहुत ही दुर्लभ माना जाता है, क्योंकि ग्रहों के इस संयोग में स्वयं ग्रहों के राजा, गुरु, राजकुमार, न्यायाधीश और नक्षत्रपति साथ रहेंगे। सूर्य का प्रवेश श्रवण नक्षत्र में होगा, जिससे ध्वज नामक शुभ योग बनेगा। ग्रहों के राज सूर्य सिंह पर सवार होकर मकर में संक्रमण करेंगे। ऐसे में राजनीति में सत्ता पक्ष का प्रभाव बढ़ेगा और देश में राजनीतिक उथल-पुथल कुछ स्थानों पर सत्ता में फेरबदल भी हो सकता है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपका सामान्य राशिफल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में। आप किसी ऐसे स्थान की यात्रा कर सकते हैं जहां इससे पहले आप नहीं गए हो। पिछले कुछ समय में जीवन साथी के साथ यदि कोई तनाव की स्थिति उत्पन्न हुई है तो उस तनाव को खत्म करने के लिए प्रयास कर सकते हैं, आपको सफलता मिलेगी। यदि आप ध्यान दें तो आपको तनाव की कोई खास वजह नहीं दिखाई देगी। आपको अपने भविष्य और व्यापार को लेकर कोई चिंता सता सकती है। अचानक घटने वाली घटना कर्मों से आपको सावधान रहना होगा। यह और बात है कि इन चीजों पर आपका कोई नियंत्रण नहीं है।
होने वाले बदलाव का बिल्कुल भी विरोध ना करें, बल्कि अपने आप को उसके अनुरूप ढालने का प्रयास करें। बनाई गई योजनाओं में पुरानी गलतियों को दोहराने का प्रयास बिल्कुल भी ना करें। दोस्तों, अगर हम ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो केवल मौज मस्ती करने की इच्छा आपके मन में होगी। इसके लिए मित्र आपको आमंत्रित भी करेंगे, परंतु आप ऑफिस और कार्यक्षेत्र के काम से समय नहीं निकाल पाएंगे। यदि आप किसी भी तरह समय निकालकर इस तरह की गतिविधियों में शामिल हो जाते हैं तो भी एक प्रकार की परेशानी आपके मन में बनी रहेगी। मन को हर समझौते के लिए तैयार रखना होगा। कार्यक्षेत्र और ऑफिस के कामों में कोई रुकावट आ सकती है। जो काम आपने बहुत उम्मीदों के साथ शुरू किया था वह आपको बंद होता हुआ नजर आएगा। दोस्तों, अगर हम धन राशिफल की बात करें तो आप अपनी शक्ति और कमजोरी को अच्छे से जानते हैं और लगातार लक्ष्य की तरफ बढ़ रहे हैं। जीवन वास्तव में आपके दृष्टिकोण और मिजाज पर निर्भर करता है। आपकी सभी योजनाएं पूरी होगी, जिससे आप खुशियों को महसूस करेंगे। नई पहचान बनाने के लिए भी यह चरण शानदार है। यह समय अपने कार्य के तरीके को बदलने का है। अच्छे और रोचक लोग आपका हर तरह से सहयोग करेंगे। विदेश यात्रा या संपर्क का भी योग है, जिससे आपके करियर को लाभ होगा और व्यापार में भी विकास होगा। दोस्तों, अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो जिस व्यक्ति से आपकी नहीं बनती है वो आपका जीना हराम कर सकता है। वो शायद आपके उच्च अधिकारियों के नजर में आपकी छवि बिगाड़ने की कोशिश करें, इसलिए सावधान रहे। ध्यान रहे कि आप अपना काम पूरा करें और किसी को कुछ कहने का मौका ना दें। दोस्तों, अगर हम लव राशिफल की बात करें तो अपनी सूरत में बदलाव करके आप आत्मविश्वास से भरपूर महसूस करेंगे। आप किसी स्पेशल को अपने दिल का हाल बताएंगे, जिससे आपके जीवन के नए चरण की शुरुआत होगी। जीवन का साधारण प्रेम भी अहंकारी आदमी नहीं कर सकता, क्योंकि प्रेम के लिए झुकना अनिवार्य शर्त है। कुछ रोचक और शिष्ट लोगों का आपके जीवन में आगमन हो सकता है जो प्रभावित करेंगे। अपने सोलमेट का खास ख्याल रखें, क्योंकि उन्हें आपकी मदद की जरूरत पड़ सकती है। दोस्तों, स्वास्थ्य राशिफल की अगर बात करें तो मधुमेह से ग्रसित व्यक्तियों को अपनी बीमारी पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। अब वह समय आ गया है जब आपको मानना पड़ेगा कि लंबे समय से चली आ रही बीमारी दूसरी बीमारियों को जन्म दे सकती है। दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं मकर संक्रांति के दिन नहीं करनी चाहिए ये नौ काम। सूर्य का किसी राशि विशेष पर भ्रमण करना संक्रांति कहलाता है। सूर्य जब मकर राशि में जाता है तब मकर संक्रांति होती है। इस समय सूर्य उत्तरायण होता है। अंत इस समय किए गए जप और दान का फल अनंत गुना होता है।
सूर्य और शनि का संबंध इस पर्व से होने के कारण यह काफी महत्वपूर्ण होता है। कहते हैं इसी त्योहार पर सूर्य अपने पुत्र शनि से मिलने के लिए आते हैं। आमतौर पर शुक्र का उदय भी लगभग इसी समय होता है, इसलिए यहाँ से शुभ कार्यों की शुरुआत होती है। मकर संक्रांति में जहाँ कुछ कामों को करना शुभ माना गया है, तो वही कुछ कार्यों को वर्जित किया गया है। तो आइए जानते हैं इस दिन भूलकर भी कौन से काम हमें नहीं करने चाहिए। पहला है, कुछ लोग सुबह उठते ही चाय और स्नैक्स खाना शुरू कर देते हैं, लेकिन शुभ दिन ऐसा ना करें। इस दिन बिना स्नान किए भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। मान्यता है कि इस दिन गंगा या किसी नदी में जाकर स्नान करना चाहिए, इसलिए गंगा या पवित्र नदी ना सही, लेकिन कम से कम घर पर स्नान जरूर करना चाहिए। मकर संक्रांति प्रकृति के साथ जश्न मनाने का पर्व है। इस दिन घर के अंदर या बाहर किसी पेड़ की कटाई छटाई भी नहीं करनी चाहिए। मकर संक्रांति के दिन आप किसी भी तरह का नशा नहीं करें। शराब, सिगरेट, गुटखा आदि जैसे सेवन से आपको बचना चाहिए। इस दिन मसालेदार भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन तिल, मूंग दाल की खिचड़ी इत्यादि का सेवन करना चाहिए और इन सब चीजों का यथाशक्ति दान करना चाहिए। अगर सूर्य देव की कृपा पाना चाहते हैं तो संध्या काल में अन्न का सेवन ना करें। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय पूजा पाठ करें। मकर संक्रांति के दिन गाय या भैंस का दूध नहीं दुहाना चाहिए। मकर संक्रांति के दिन अगर कोई भी आपके घर पर भिखारी, साधु या बुजुर्ग आए तो उसे खाली हाथ ना लौटा दे, जो अपनी सामर्थ्य के अनुसार कुछ न कुछ उन्हें दान अवश्य करे। इस दिन भूलकर भी लहसुन, प्याज और मांस का सेवन नहीं करना चाहिए। मकर संक्रांति का पर्व सादगी के साथ मनाया जाता है। खाने में भी सात्विकता का पालन करें। यह प्रकृति का त्योहार है और हरियाली का उत्सव। अंत इस दिन फसल काटने के काम को टाल देना चाहिए। मकर संक्रांति के दिन अपनी वाणी पर संयम रखे और गुस्सा ना करे। किसी को भी बुरे बोल ना बोले, सबके साथ मधुरता का व्यवहार करे। तो दोस्तों, यह थी वो नौ काम जो कि मकर संक्रांति के दिन हमें नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।